गाइस, Current Affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज के इस वीडियो सेशन में हम तीन जनवरी तक के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs कवर करने वाले हैं। हमेशा की तरह आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, आज भी आपको काफ़ी कुछ जानने के लिए मिलेगा। साथ ही गाइस, इस सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा, यदि आप हमारे daily current affairs PDF, weekly PDF और मंथली PDF चाहते हैं तो इस वीडियो के फर्स्ट कमेंट में या फिर डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके पा सकते हैं। साथ ही आप प्ले स्टोर से Current Affairs funda ऐप को भी इंस्टॉल कर लीजिए, क्योंकि यहीं पर आपको हमारे जो भी Current Affairs की पीडीएफ्स हैं वे आपको यहाँ से प्राप्त हो जाएंगी। फ्री Current Affairs क्वेश्चंस भी आप यहाँ पर अटैम्प्ट कर सकते हैं। तो यदि आप हमारा पेड PDF कोर्स परचेज़ करते हैं तो ये सभी कंटेंट आपको मिलता है और वो हमारी ऐप पर आप लॉगिन करके पा सकते हैं। कोई भी आपका डाउट होगा हमारे PDF कोर्स से रिलेटेड तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। तो चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। सबसे पहले प्रीवियस सेशन में किए गए Current Affairs को रिवाइज कर लेते हैं। तो इंडिया ने श्रीलंका को हराकर अंडर 19 एशिया कप जीता है। बात हो रही है क्रिकेट की। फादर ऑफ बायोडाइवर्सिटी कहे जाने वाले एडवर्ड ऑसबॉर्न विल्सन का हाल ही में निधन हो गया है। Paras defence and space technologies, इसके साथ डीआरडीओ बॉर्डर सर्विलेंस सिस्टम्स की टेक्नोलॉजी शेयर करेगा। प्रवीण कुमार को director general and chief executive officer बनाया गया है Indian Institute of Corporate Affairs में। चंद्र प्रकाश गोयल, इनको ministry of environment forest and climate change में director general of forest and special secretary बनाया गया है। एशियन छियाना, इनको यामाहा मोटर इंडिया ग्रुप का नया चेयरमैन बनाया गया है। आरती कृष्णन, इनको सेबी द्वारा जो एक म्यूचुअल फंड्स पर एडवाइजरी कमेटी बनाई गई है उसके एज अ मेंबर इनको इंक्लूड किया गया है। नाम है Aarti Krishnan. Bina Panki multi product pipeline project, इसको उत्तर प्रदेश में इनॉग्रेट किया गया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आईआईटी कानपुर में ब्लॉकचेन बेस्ड डिजिटल डिग्रीज को लॉन्च किया। संजू वर्मा द्वारा लिखी गई पुस्तक का नाम है the Modi gambit decoding Modi 2.0। Danish Siddiqui को मरणोपरांत journalist of the year for 2020 का अवार्ड दिया गया है मुंबई प्रेस क्लब के द्वारा। एक सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क को इनॉग्रेट किया गया मेरठ में। नासा अगस्त 2022 में जो स्ट्रेंज मेटेलिक एस्ट्रॉइड्स हैं तो उन पर रिसर्च करने के लिए साइके मिशन को लॉन्च करेगा। अमित शाह ने दिल्ली में भारत दर्शन पार्क को इनॉग्रेट किया है। तमिलनाडु ने तमिलनाडु स्टेट गवर्नमेंट ने सीएम डैशबोर्ड मॉनिटरिंग सिस्टम को लॉन्च किया। बेल्जियम 2025 तक अपने जितने भी एग्जिस्टिंग न्यूक्लियर पावर प्लांट्स हैं इन सभी को क्लोज कर देगा।
साथ ही जापान ने वर्ल्ड की first dual mode vehicle launch किया है, जिसको आप रोड पर या फिर ट्रैक पर चला सकते हैं। इंडसइंड बैंक ने ग्रीन फिक्स्ड डिपॉजिट इसको लॉन्च किया है। चलिए देखते हैं आज के current affairs questions. V K Tripathi railway board के अध्यक्ष और मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में किसका स्थान लेंगे? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ए है। So V K Tripathi will replace Suneet Sharma as the chairman and chief executive officer of the railway board. तो देखिए, appointments committee of the cabinet, इसने विनय कुमार त्रिपाठी या फिर वी के त्रिपाठी इनको रेलवे बोर्ड का नया chairman and chief executive officer नियुक्त किया है। आपको बता दें ये सुनीत शर्मा की जगह लेंगे। अब तक सुनीत शर्मा इस पोजीशन पर थे और इनकी जो Appointment हुई है वी के त्रिपाठी की, ये छः मंथ के लिए हुई है, यानी कि एक जनवरी 2022 से 30 जून 2022 तक के लिए। आपको बता दें रेलवे बोर्ड में एक चेयरमैन होते हैं, साथ ही सेवन अदर मेंबर्स होते हैं और एक फाइनेंशियल कमिश्नर होता है। इनमें ही director general railway health services, director general personnel and director general railway protection force होते हैं। आपको जानना चाहिए किसी भी रेलवे स्टेशन का नाम यदि चेंज करना है तो उसके लिए इंडियन रेलवे बोर्ड की अप्रूवल लेनी जरूरी होती है। चलिए आगे बढ़ते हैं। भारतीय तटरक्षक बल के 24वें प्रमुख के रूप में किसने पदभार ग्रहण किया है? सही आंसर ऑप्शन सी है। So Virendra Singh Pathania took over as the twenty fourth chief of Indian Coast Guard. तो देखिए डायरेक्टर जनरल वीरेंद्र सिंह पठानिया या आप कहेंगे वी एस पठानिया, तो ये इंडियन कोस्ट गार्ड के ट्वेंटी फोर्थ चीफ नियुक्त किए गए हैं। आपको बता दें ये एलुमनस हैं defence services staff college Wellington के और national defence college New Delhi के। देखिए ये लाइन मैंने इसलिए ऐड की है ताकि आपको ये पता रहे कि कौन सा कॉलेज कहाँ पर है। ये पूछ लिया जाता है डिफेंस सर्विसेज स्टाफ कॉलेज ये वेलिंगटन में है, national defence college New Delhi में है। बाकी आपको जानना चाहिए इंडियन कोस्ट गार्ड की स्थापना एक फरवरी 1977 को हुई थी और इसका मोटो है वयम रक्षामः, यानी कि we protect. Jawaharlal Nehru road का नाम बदलकर नरेंद्र मोदी मार्ग किस राज्य में रखा गया है? सही आंसर ऑप्शन बी है, Jawaharlal Nehru road renamed as Narendra Modi Marg in Sikkim. देखिए एक रोड है जो कि सोमगो लेक को नाथुला बॉर्डर पास से कनेक्ट करती है गैंगटॉक में, तो इस रोड का नाम पहले जवाहरलाल नेहरू रोड था, अब इसको नरेंद्र मोदी मार्ग का नाम दे दिया गया है और इसको ऑफिशियली इनॉग्रेट किया गया है सिक्किम के गवर्नर गंगा प्रसाद के द्वारा। बाकी आपको जानना चाहिए सिक्किम की कैपिटल गैंगटॉक है और चीफ मिनिस्टर है प्रेम सिंह तमांग।
भारतीय सेना ने हाल ही में किस राज्य में क्वांटम लैब की स्थापना की है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी है। The Indian Army has recently established the quantum lab in Madhya Pradesh. देखिए, इंडियन आर्मी ने हाल ही में मध्य प्रदेश के महू में स्थित military college of telecommunication engineering यहाँ पर क्वांटम लैब को इस्टेब्लिश किया है। साथ ही इन्होंने यहीं पर इंटेलिजेंस इंटेलिजेंस आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सेंटर यानी कि एआई सेंटर को भी इस्टेब्लिश किया है सेम इंस्टीट्यूशन में। हाल ही में हमने पढ़ा था कि मध्य प्रदेश गवर्नमेंट ने फर्स्ट ड्रोन फेयर इसको ऑर्गेनाइज किया है ग्वालियर में। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए बन सकता है। साथ ही आप जानते हैं कि वर्ल्ड संगीत तानसेन फेस्टिवल ये मध्य प्रदेश ग्वालियर में ऑर्गेनाइज किया जाता है। दंत बीमा की पेशकश करने के लिए किस जनरल इंश्योरेंस कंपनी ने क्लाउड डेंटल के साथ सहयोग किया है? सही आंसर है option D. So ICICI Lombard General Insurance has collaborated with Cloud Dental to offer dental insurance. जानेंगे इसके बारे में तो देखिए, डेंटल इंश्योरेंस ऑफर करने के लिए ICICI Lombard general insurance company ने क्लाउड डेंटल के साथ भागीदारी की है। बैंकिंग एग्जाम में इस तरह क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, आपको जानना चाहिए। आईसीआईसीआई लॉम्बार्ड जनरल इंश्योरेंस के सीईओ भार्गव दास गुप्ता हैं। हेडक्वार्टर्स मुंबई महाराष्ट्र में स्थित है। प्लास्टिक की थैलियों को खत्म करने के लिए किस राज्य ने मिंदम मंजापाई अभियान की शुरुआत की है? केरल, कर्नाटक, तेलंगाना या फिर तमिलनाडु? सही आंसर ऑप्शन डी है। So Tamil Nadu state launched Meendum Manjappai campaign to eliminate plastic bags. देखिए, तमिलनाडु के चीफ मिनिस्टर हैं एम के स्टालिन, आप सभी जानते हैं। तो इन्होंने एक एनवायरनमेंट फ्रेंडली इनिशिएटिव लॉन्च किया है जिसका नाम है मींदम मंजापाई विजिपुनर्वु इयक्कम। तो इसका तो इसमें क्या होगा, जो भी देखिए जो पॉली बैग्स हैं उनको रिप्लेस किया जाएगा येलो कलर्ड क्लोथ बैग। तो कपड़े के बैग हैं ये येलो कलर के, इनसे जो है इनको चेंज किया जाएगा। देखिए पहले भी ये येलो कलर के यूज़ किए जाते थे, उसके बाद फिर से दोबारा ये जो आपके पॉलीथीन होती है ये सब यूज़ में आने लगे। ठीक है, तो काफ़ी अच्छा इनिशिएटिव इसको कहा जाएगा। तो एक अवेयरनेस कैंपेन है ये कि येलो क्लोथ बैग को आप यूज कीजिए, जिसको यहाँ पर बोला जाता है मंजा पाइप इसको बोलते हैं तमिल में, तो इसको आप यूज़ कीजिए। साथ ही हमने देखा था कि तमिलनाडु गवर्नमेंट ने सीएम डैशबोर्ड को लॉन्च किया है। साथ ही तमिलनाडु सरकार ने तमिल थाई वजथु इसको स्टेट सॉन्ग डिक्लेयर किया है।
किस संस्थान को 2021 का राष्ट्रीय नस्ल संरक्षण पुरस्कार मिला है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी है। So KVASU has bagged the National Breed Conservation Award for 2021। जानेंगे इसके बारे में तो देखिए जो आपको मैंने लिखा ऑप्शन में KVASU, इसकी फुल फॉर्म है Kerala veterinary veterinary and animal science university. तो इसको national breed conservation award for 2021 दिया गया है। आपको बता दें ये अवार्ड जो है ICAR, the National Bureau of Animal Genetic Resources यानी NBAGR द्वारा दिया जाता है। किस लिए दिया गया है ये? देखिए यहाँ की जो only registered native chicken breed है जिसका नाम है तेलीचेरी ब्रीड, तो इसके कंजर्वेशन और रिसर्च एक्टिविटीज़ के लिए दिया गया है। इसमें जो है दस हज़ार रुपये तक का प्राइस दिया जाता है। रॉस टेलर ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास की घोषणा कर दी है, वह किस टीम के लिए खेले? सही आंसर ऑप्शन डी है। Ross Taylor has announced retirement from international cricket, he played for New Zealand. देखिए न्यूजीलैंड के काफ़ी वेटरन बैटर रहे हैं रॉस टेलर, तो इन्होंने हाल ही में इंटरनेशनल क्रिकेट से संन्यास की घोषणा कर दी है। आपको बता दें ये फर्स्ट क्रिकेटर हैं जिन्होंने न्यूजीलैंड के लिए तीनों ही फॉर्मेट में 100 या इससे ज़्यादा मैचेस खेले हुए हैं। साथ ही आपको जानना चाहिए साल 2006 में इन्होंने डेब्यू किया था और न्यूजीलैंड के लिए इंटरनेशनल क्रिकेट में हाईएस्ट रन स्कोरर हैं ये, अट्ठारह हज़ार चौहत्तर रन है इनके। सबसे ज़्यादा अपीयरेंस भी इनकी रही है 445 मैचेस में। किस राज्य ने कौशल रोजगार निगम पोर्टल लॉन्च किया है? बिहार, हरियाणा, उत्तर प्रदेश या फिर मध्य प्रदेश? सही आंसर ऑप्शन बी है। So Haryana launched Kaushal Rozgar Nigam portal. तो हरियाणा के जो चीफ मिनिस्टर हैं मनोहर लाल खट्टर, तो इन्होंने हरियाणा कौशल रोजगार निगम पोर्टल को लॉन्च किया है। साथ ही इन्होंने गुरुग्राम में अटल पार्क और स्मृति केंद्र इसको सेटअप करने की घोषणा भी की है। हरियाणा की बात करें तो गवर्नर बंडारू दत्तात्रेय है, कैपिटल चंडीगढ़ है। दया प्रकाश सिन्हा ने किस भाषा वर्ग में साहित्य अकादमी पुरस्कार 2021 जीता है? सही आंसर ऑप्शन ए है। Daya Prakash Sinha has won the Sahitya Akademi award 2021 in Hindi language category. जानेंगे इनके बारे में तो देखिए साहित्य अकेडमी अवार्ड्स अनाउंस कर दिए गए हैं और 2021 के लिए तो किन 20 इंडियन लैंग्वेजेस में जो राइटर्स लिखते हैं उनको इस बार दिया गया है। देखिए टोटल वैसे 24 लैंग्वेजेस में जो होता है वो दिया जाता है, लेकिन अभी जो है 20 लैंग्वेजेस के ही राइटर्स को दिया गया है। गुजराती, मैथिली, मणिपुरी और उर्दू इन लैंग्वेजेस के लिए बाद में दिया जाएगा। तो फिलहाल 20 के लिए दिया गया है, 24 को दिया जाता है, 24 लैंग्वेजेस के लिए दिया जाता है।
तो देखिए दया प्रकाश सिन्हा को हिंदी के लिए मिला है, नमिता गोखले को इंग्लिश के लिए मिला है। आगे थोड़ा डिटेल में जाने तो जो ये दया प्रकाश सिन्हा है इनको जो हिंदी के लिए मिला है तो इनकी रचना सम्राट अशोक के लिए मिला है। नमिता गोखले इनको इनके novel things to leave behind ये इंग्लिश में है तो इसके लिए मिला है इन्हें इंग्लिश के लिए साहित्य मिला है। मेनली यही पूछे जाते हैं, देखिए हमारी नॉर्थर्न साइड में तो यही पूछे जाते हैं, हिंदी इंग्लिश के लिए ही पूछे लिए जाते हैं ज़्यादातर। पॉसिबिलिटी कुछ भी है, कुछ भी पूछ सकते हैं, मैं केवल आपको एक अनुमान बता रहा हूँ। खालिद हुसैन को इनकी शॉर्ट स्टोरी कलेक्शन सोलन दास सालान इसके लिए पंजाबी लैंग्वेज में जो है इनको साहित्य अकेडमी पुरस्कार दिया गया है। बाकी आपको जानना चाहिए, जैसा मैंने आपको बताया 24 इंडियन लैंग्वेजेस राइटर्स को ये हर साल दिया जाता है। और इसी के साथ युवा पुरस्कार एंड चिल्ड्रंस लिटरेचर अवार्ड 2021 ये भी दिया गया है 22 इंडियन लैंग्वेजेस के लिए। अनीता वचरजनी इनको जो है बाल साहित्य पुरस्कार 2021 दिया गया है बायोग्राफी के लिए। Amrita Shergill rebel with a paint brush इसके लिए। साथ ही आपको बता दें जो ये साहित्य पुरस्कार हैं, जो मेन साहित्य पुरस्कार हैं, इसमें 1 लाख रुपए दिए जाते हैं और जो आपके युवा पुरस्कार और चिल्ड्रन लिटरेचर अवार्ड 2021 इसमें 50,000 रुपये दिए जाते हैं। केंद्रीय गृह मंत्रालय ने किस राज्य में सशस्त्र बल विशेष अधिकार अधिनियम यानी कि अफ्स्पा को 6 महीने के लिए बढ़ा दिया है? सही आंसर ऑप्शन बी है। The Union Home Ministry has extended the Armed Forces Special Powers Act for 6 months in Nagaland. जानेंगे इसके बारे में। देखिए किसने किया है, यूनियन मिनिस्ट्री ये डिसीजन लेती है, तो इसने जो अफ्स्पा एक्ट है 1958 का, इसको नागालैंड में और अगले 6 महीने के लिए बढ़ा दिया है। तो देखिए ये एक्ट क्या है आप सभी जानते हैं, जो नॉर्थ ईस्ट स्टेट में ही है ये अभी, तो उन्नीस सौ अट्ठावन नाइनटीन फिफ्टी एट से चलता आ रहा है। तो देखिए क्या क्या करता है, the act which has been in force in the North East since 1958 gives unbridled powers to the armed forces. ये क्या लिखा है, अनब्राइडल्ड। देखिए अगर आप इसको देखेंगे ना, ये हॉर्स है, तो जो आप इसके हेड पर ये स्ट्रैप देख रहे हैं ना, लेदर की स्ट्रैप देख रहे हैं, इसको बोलते हैं ब्राइडल। क्या बोलते हैं, ब्राइडल। तो यानी कि लगाम, लगाम कसना बोलते हैं ना, तो ये लगाम होती है जिससे आप घोड़े को नियंत्रित करते हैं। अब किसी चीज़ के आगे अन आ जाता है, इसका मतलब क्या होता है, ऑपोजिट, तो अनब्राइडल्ड यानी कि बेलगाम पावर, ठीक है, इसका मतलब ये है। तो क्या अनब्राइडल्ड पावर दी दी जाती है इसमें इंडियन जो आर्म्ड फोर्सेस हैं या फिर सेंट्रल आर्म्ड फोर्सेस हैं, जिसके तहत, जिस अनब्राइडल्ड पावर के तहत ये यदि कोई लॉ की किसी कानून को जो है तोड़ता है तो किल भी कर सकते हैं, अरेस्ट भी कर सकते हैं और उसको, उसका जो घर है, उसकी जो प्रीमाइसेस है उसको सर्च भी कर सकते हैं बिना किसी वारंट के।
आई होप आप समझ गए होंगे। और आपको बता दें ये सब होता है इस एक्ट जो ये अफ्सपा 1958 की सेक्शन 3 के तहत। और फिलहाल अफ्सपा कौन कौन से स्टेट में है? नागालैंड में है, आसाम में है और मणिपुर के कुछ भागों में है, साथ ही अरुणाचल प्रदेश के भी कुछ हिस्सों में है, बल्कि मिजोरम, त्रिपुरा और मेघालय में ये नहीं है। भारत के खिलाफ पहला टेस्ट खेलने वाले दक्षिण अफ्रीका के किस क्रिकेटर ने तत्काल प्रभाव से टेस्ट से संन्यास की घोषणा की है? सही आंसर ऑप्शन डी है। So South African cricketer Quinton de Kock, who played the first test against India, announced his retirement from test with immediate effect. देखिए साउथ अफ्रीका के विकेट कीपर बैट्समैन है जिन्होंने अपना पहला मैच भी भारत के खिलाफ खेला था, तो क्विंटन डिकॉक इन्होंने हाल ही में टेस्ट क्रिकेट से संन्यास की घोषणा कर दी है। चौवन मैचेस इन्होंने खेले हैं, 54, 3300 रन बनाए हैं इन्होंने और 38.82 का एवरेज आया है, बाकी 221 कैचेस ये सब है। मैग्नस कार्लसन को हराकर सबसे कम उम्र में विश्व रैपिड शतरंज का खिताब जी, ए, किसने जीता है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी है। तो देखिए Nodirbek Abdusattorov defeated Magnus Carlsen to win the world rapid chess title, becoming the youngest champion in the history of the competition. जानेंगे, काफ़ी महत्वपूर्ण है। देखिए ये उज्बेकिस्तान के हैं, नोदिरबेक जो है उज्बेकिस्तान के, ये आपको जानना चाहिए। 17 साल की उम्र में इन्होंने मैग्नस कार्लसन को जो है हराकर वर्ल्ड रैपिड चेस चैंपियनशिप जीती है। कहाँ पर हुई है? पोलैंड के वर्सा में। देखिए डी थ्रोन, थ्रोन का मतलब क्या होता है? सिंहासन। उसके आगे आपने डी लगा दिया तो यानी क्या हो गया? डी थ्रोन, यानी कि सिंहासन से उतार दिया। इसी तरह से मान लीजिए आप किसी रोड में जा रहे हैं और आ, आ, मतलब रोड है, उस रोड से जा रहे हैं, आप कहना चाहते हैं कि रोड जो है बिल्कुल सुनसान थी, कोई भी नहीं था उसमें, एक भी व्यक्ति नहीं था, ठीक है। तो पीपल क्या होता है? व्यक्ति होता है ना, people, P E O P L E, people. उसके आगे भी आप डी लगा दीजिए, de people, the road was de peopled. देखा कितनी इस खूबसूरत इंग्लिश होती है। तो डी जोड़ देने से आपने एक अच्छा शब्द बना लिया। एक शांत रोड थी, सुनसान रोड थी, आपने कह दिया रोड वॉज डी पीपल्ड, रोड जो है बिल्कुल शांत थी, वहाँ पर एक भी व्यक्ति नहीं था। खैर ये हुई इंग्लिश की बात। तो देखिए इन्होंने जो है टूर्नामेंट के तेरह राउंड में सात विन्स इन्होंने जो है हासिल की थी। तो मेन आपके लिए ये पॉइंट है, किसने जीता है, ये है कहाँ के? उज्बेकिस्तान के। नेशनल बास्केटबॉल एसोसिएशन के इतिहास में तीन हज़ार करियर थ्री पॉइंटर्स बनाने वाले पहले क्रिकेटर कौन, पहले खिलाड़ी कौन बने हैं? सही आंसर ऑप्शन ए है। So Stephen Curry became the first player in the National Basketball Association history to make 3000 career three pointers. तो देखिए गोल्डन स्टेट वॉरियर्स की ओर से खेलते हैं स्टीफन करी। तो ये फर्स्ट प्लेयर बन गए हैं एनबीए हिस्ट्री में जिन्होंने एक गेम में जिन्होंने एक गेम में 3000 कैरियर थ्री पॉइंटर्स जो हैं बनाए।
तो बास्केटबॉल की यहाँ पर बात हो रही है। भारत का रक्षा और एरोस्पेस विनिर्माण बाजार अगले वर्ष बढ़कर एक लाख करोड़ हो जाएगा और दो हज़ार सैंतालीस तक पाँच लाख करोड़ तक पहुंच सकता है। यानी कि India's defence and aerospace manufacturing market would increase to rupees one lakh crore next year and could reach five lakh crore by twenty forty seven. तो देखिए एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान ये बात कही है राजनाथ सिंह ने। आजकल आपके एग्जाम में इस तरह का काफ़ी चीज़ें पूछी जाती हैं। मान लीजिए कोई टारगेट पीयूष गोयल ने बता दिया हो या फिर राजनाथ सिंह जी ने बता दिया हो, है ना, या फिर आपके जो आरबीआई के जो गवर्नर हैं उन्होंने बता दिया हो, तो इस तरह की बातें आपको स्टेटमेंट आप जो है ध्यान से पढ़नी होंगी क्योंकि पूछ ली जाती हैं। मैक्सिको में भारत के अगले राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? सही आंसर ऑप्शन बी है। So Pankaj Sharma has been appointed as the next ambassador of India to Mexico. बाकी आप जानते हैं मैक्सिको की कैपिटल मैक्सिको सिटी है, करेंसी है मैक्सिकन पेसो। चलिए देखते हैं प्रीवियस असाइनमेंट क्वेश्चंस के answer. Silver line semi high speed railway project is related to which state? Answer is Kerala. Which country launched Jiuquan one zero two E और five metre zero two optical satellite? Answer is China. The ninety seventh edition of World Sangeet Tansen Festival was held at which place? Answer is Gwalior, Madhya Pradesh. Who was adjudged the best, uh, which was adjudged the best drama series in the 49th International Emmy Awards? Answer is Tehran. Prevention of Mob Violence and Mob Lynching Bill 2021 was passed by which state assembly? Answer is Jharkhand. आप में से बिल्कुल आ, कई एस्पिरेंट्स बिल्कुल सही आंसर दिया है। इसी तरह से फ्रेंड्स आप पार्टिसिपेट करते रहिए। तो जैसा कि हमने एक इंग्लिश की सीरीज़ भी शुरू की है जिसमें मैं आपको केवल एक सिंपल मीनिंग बताता हूँ। ऐसा नहीं है कि देखिए मैं इंग्लिश का टीचर नहीं हूँ तो ऐसा नहीं है कि मैं आपको बिल्कुल एंटोनिम सिनोनिम बिल्कुल ये बताऊँगा। मैं आपको एक आइडिया देता हूँ जब आप न्यूज़पेपर पढ़ते हैं किस तरह से ऐसे शब्द आते हैं जो कि आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण हो सकते हैं। तो देखिए हेडिंग देखेंगे, fracas with tourist SI suspended in Kerala. Fracas, fracas का मतलब होता है एक नॉइजी क्वेरल हो जाना, तीखी नोकझोंक हो जाना, है ना, बहस हो जाना। तो देखिए यहाँ पर कोई कोई टूरिस्ट रहा है, उसके साथ पुलिस की जो है थोड़ी सी तीखी नोकझोंक हो गई, तो नोकझोंक को बोला गया है फ्रैकस। ये इंपॉर्टेंट शब्द है आपके लिए, याद रखिएगा, ठीक है, आपके स्पोकन इंग्लिश में भी काम आ सकता है। तो फ्रैकस हो गया उसके साथ, और जिसकी वजह से उस एसआई को सस्पेंड कर दिया क्योंकि उसका बिहेवियर अच्छा नहीं था, लोगों ने वीडियो देखी और जो है उसको सस्पेंड कर दिया गया है। तो हमारा शब्द क्या है आज का? फ्रैकस।
दूसरा शब्द देख लेते हैं। देखिए president PM mourn stampede deaths. आप सभी जानते हैं माता वैष्णो देवी के मंदिर में जो है स्टैम्पिड हुआ। स्टैम्पिड का मतलब क्या होता है? भगदड़। कई लोग मर गए इस भगदड़ में। स्टैम्पिड मतलब भगदड़। ये तो काफ़ी शब्द है, आप सभी ने सुना होगा और काफ़ी इंपॉर्टेंट है, पूछ लिया जाता है। इसी के इस, पहले आया है मॉर्न। मॉर्न का मतलब विलाप करना, ठीक है, मतलब कि अपनी संवेदना व्यक्त करना, दुखी होना। यहाँ पर आप देखेंगे PMO announces ex gratia of rupees two lakh for kin. तो देखिए एक्स ग्रेशिया का मतलब क्या होता है? एक्स ग्रेशिया का मतलब होता है आप वॉलंटरी, आप अपनी मर्जी से कुछ पैसा देते हैं। कोई आ, कोई ऐसी पार्टी है, कोई ऐसी आ, मतलब दुखी फैमिली है, आप अपनी मर्जी से उसको पैसा देते हैं, उसको बोलते हैं एक्स ग्रेशिया। यानी कि आप बाध्य नहीं है, कोई ऐसा कानून नहीं है कि हाँ आप कोई किसी की डेथ हो गई है तो आपको पैसा देना ही देना है, ठीक है, कोई कंपलसरी नहीं है। लेकिन जब आप अपनी मर्जी से देते हैं, वॉलंटरी देते हैं, तो उसको बोलते हैं एक्स ग्रेशिया। और दो लाख रुपए दिए किसको? किन के लिए, यानी कि जो लोग मरे हैं उनके जो बच्चे हैं या बीवी हैं उनको किन बोलते हैं, उनको दिए हैं, ठीक है। तो एक ही आर्टिकल में देखिए कितने सारे इंग्लिश के शब्द आपको जानने के लिए मिले हैं, ठीक है। तो इसी तरह आप फॉलो करते रहिए, कई सारी चीज़ें आपको जानने के लिए मिलती रहेंगी। चलिए देखते हैं आज के assignment questions. Thol Lake Wildlife Sanctuary is located in which state? Which bank is the largest merchant acquiring bank in the country? Chief Justice of India N V Ramana started his professional career as what? देखिए जो हमारे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हैं फिलहाल एन वी रमना, तो इन्होंने जो अपना प्रोफेशनल कैरियर शुरू किया था तो ये क्या थे? डॉक्टर थे, जर्नलिस्ट थे या फिर एक्टर थे, क्या थे ये आपको बताना है। Rakesh Kumar has become the chairman of which state's public service commission? Which country, which company has topped the list of Fair Work India ratings 2021 labour standards in the platform economy report? तो पांचों क्वेश्चंस के आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। यदि आपको एक क्वेश्चन का आंसर भी आता है तो वो भी आप हमें जरूर से बताया करें। साथ ही आप Current Affairs funda को टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विजेस हम आप सभी के लिए डालते रहते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर हमारे Current Affairs की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप जरूर देखें और अपने दोस्तों के साथ और फेलो एस्पिरेंट्स के साथ हमारे Current Affairs को शेयर जरूर करें। आज का सेशन आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। Thank you guys.